Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज हम डिस्कस करेंगे COVID-19 से रिलेटेड टॉप 50 क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जा सकते हैं। दोस्तों, आने वाले समय में एसएससी जीडी का एग्जाम है जिसमें यहां से क्वेश्चन बनने की अधिक संभावना है, तो आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। केवल एसएससी जीडी के एग्जाम की दृष्टि से नहीं बल्कि हर एक एग्जाम की दृष्टि से ये लेक्चर बनाया गया है, तो आपको बहुत ही पेशेंस के साथ सुनना है, बहुत ही ध्यान से सुनना है। आपको ये क्वेश्चन बहुत ही सरल लगेंगे। दोस्तों, अगर आपको इस लेक्चर का Pdf प्राप्त करना है तो हमारे Telegram channel से जुड़ जाइएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों, एक और बात है कि अगर आप हमसे WhatsApp के माध्यम से जुड़ना चाहते हैं तो हमारे दो WhatsApp नंबर हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह, यह हमारा पहला WhatsApp नंबर है। दूसरा नंबर है दोस्तों सतासी सत्तर तिरपन साठ जीरो नौ। चलिए फ्रेंड्स, अब हम पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं कोरोना से रिलेटेड। तो पहला क्वेश्चन है, पहली बार कोरोना वायरस की पहचान कब हुई थी? तो हम सभी लोग जानते हैं कि 2019 से कोरोना वायरस दुनिया में फैला है, लेकिन ध्यान से सुनिएगा, पहली बार कोरोना वायरस की पहचान हुई थी 1960 में। अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस की शुरुआत कब से और कहां से हुई थी? तो कोरोना वायरस की शुरुआत हुई थी दिसंबर 2019 से चीन के वुहान शहर से, जो कि दोस्तों चीन के हुबेई प्रांत में है। तो याद रखना है कि जो कोरोना वायरस की शुरुआत है वो दिसंबर 2019 से हुई थी। कहां से हुई थी? चीन के वुहान शहर से, और वुहान शहर चीन के हुबेई प्रांत में है। अगला क्वेश्चन है, कोरोना का ऑफिशियल नेम क्या है, यानी आधिकारिक नाम क्या है? तो दोस्तों, कोरोना का आधिकारिक नाम है COVID-19। क्या है दोस्तों? COVID-19, जिसे कोरोना वायरस डिजीज के नाम से जाना जाता है। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, WHO के द्वारा कोरोना को वैश्विक महामारी कब घोषित किया गया था? तो WHO के द्वारा कोरोना को वैश्विक महामारी घोषित किया गया था 11 मार्च 2020 को। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे। ये बहुत ही सरल क्वेश्चन है और आपके एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस से मानव शरीर का प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? तो दोस्तों, कोरोना वायरस से मानव शरीर का जो अंग प्रभावित होता है वह है फेफड़ा, यानी जो हमारे लंग्स हैं वो प्रभावित होते हैं कोरोना के कारण। अगला क्वेश्चन है, भारत में कोरोना वायरस का पहला मामला कहां दर्ज किया गया था? तो ये दर्ज किया गया था केरल में। अगला क्वेश्चन है, कोरोना काल में दुनिया का पहला मास्क फ्री देश कौन सा बना था? तो दोस्तों, दुनिया का पहला मास्क फ्री देश बना था इजराइल, यानी इजराइल पहला ऐसा देश था जिसने अपने देश में मास्क को लगाने से मुक्ति दे दी थी, यानी वहां पर मास्क फ्री कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, देश में कोरोना वायरस के संक्रमण से पहली मौत कहां हुई थी? तो ये कर्नाटक में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, इस वायरस का यानी कोरोना वायरस का नाम कोरोना वायरस कैसे पड़ा? तो दोस्तों, इसका जो स्ट्रक्चर है वो क्राउन जैसा है, जैसे मुकुट होती है वैसा इसका स्ट्रक्चर है, इसके कारण उसका नाम कोरोना वायरस पड़ा है। अगला क्वेश्चन है, COVID-19 के लिए कौन सा वायरस जिम्मेदार है?
COVID-19 के लिए कौन सा वायरस जिम्मेदार है? तो उसका नाम है सार्स कोव टू। ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपके एग्जाम में जरूर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि COVID-19 के लिए कौन सा वायरस जिम्मेदार है। तो याद रखना है COVID-19 के लिए सार्स कोव टू नामक जो वायरस है वो जिम्मेदार है। अगला क्वेश्चन है, किस देश में कोरोना वायरस की वैक्सीन का पहला मानव ट्रायल शुरू हुआ था? तो दोस्तों कोरोना वायरस की वैक्सीन के लिए पहला मानव ट्रायल शुरू हुआ था अमेरिका में। अगला क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के नए वायरस को अस्थायी रूप से क्या नाम दिया गया था? तो ये नाम दिया गया था 2019 एन कोव जो था ये 2019 एन कोव जो नाम था ये अस्थायी नाम था। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। भारत में पहली बार लॉकडाउन कब लगाया गया था? तो 25 मार्च से लेकर के 14 अप्रैल 2020 तक के लिए 21 दिन के लिए भारत में पहली बार लॉकडाउन लगाया गया था। अगला क्वेश्चन है, कोरोना को महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य कौन था? तो दोस्तों कोरोना को महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य था हरियाणा। अगला क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोरोना वायरस के कारण पूर्ण कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य कौन था? तो पूर्ण कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य था पंजाब। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य कौन था? तो लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य था राजस्थान। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं दोस्तों तो आप इस लेक्चर को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और Studykar को फॉलो करना बिल्कुल नहीं भूलना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, COVID-19 के सभी प्रोटोकॉल लागू करने वाला दुनिया का पहला एयरपोर्ट कौन था? तो वो था इटली का फ्यूमिसिनो एयरपोर्ट। कौन था दोस्तों? इटली का फ्यूमिसिनो एयरपोर्ट। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले COVID-19 वैक्सीन प्राप्तकर्ता कौन थे? तो भारत में COVID-19 वैक्सीन प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति का नाम था मनीष कुमार, जो कि दिल्ली से रिलेटेड थे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, COVID-19 से संक्रमित पहले प्रधानमंत्री कौन थे? यानी दुनिया में ऐसा कौन सा पहला प्रधानमंत्री था जो COVID-19 से प्रभावित हुआ था? तो वो थे ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन। अगला क्वेश्चन है, COVID-19 रोगियों के लिए पहला प्लाज्मा बैंक कहाँ खोला गया? तो दोस्तों COVID-19 रोगियों के लिए पहला प्लाज्मा बैंक खोला गया था दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जानवरों के लिए कोरोना का पहला टीका किसने डेवलप किया है? यानी जानवरों के लिए कोरोना का पहला टीका विकसित करने वाला देश कौन सा है? तो उस देश का नाम है रसिया। WHO ने भारत में पाए गए कोरोना वायरस के दो वेरिएंट कप्पा और डेल्टा के स्ट्रेन का नाम क्या दिया है? तो दोस्तों जो कप्पा वेरिएंट है, जो कप्पा वेरिएंट का स्ट्रेन है उसका नाम ध्यान से सुनिएगा, उसका नाम है बी पॉइंट वन पॉइंट।
six hundred seventeen point one और जो डेल्टा वेरिएंट है इसका डब्ल्यू एच ओ ने नाम दिया है V point one point six hundred seventeen point two. तो आपको ये पॉइंट भी बहुत ही अच्छी तरह से ध्यान से सुन लेना है और इसको नोट कर लेना है कि जो कप्पा वेरिएंट है उसका नाम क्या दिया है डब्ल्यू एच ओ ने, तो आप ध्यान से सुनिएगा B point one point six hundred seventeen point one. और जो डेल्टा वेरिएंट है उसका नाम क्या दिया है, उसको नाम दिया है V point one point six hundred seventeen point two. अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से सुनना है, ऑक्सीजन सिलेंडरों के परिवहन के लिए भारतीय रेल ने पहली ऑक्सीजन एक्सप्रेस कहां से कहां चलाई थी? तो ये एक्सप्रेस चलाई थी दोस्तों विशाखापत्तनम से नागपुर के लिए और दूसरी चली थी एक्सप्रेस बोकारो से लखनऊ के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली कोरोना वैक्सीन कोवैक्सीन का निर्माण किसके द्वारा किया गया है? तो दोस्तों भारत की पहली कोरोना वैक्सीन है कोवैक्सीन, तो उसका निर्माण किया गया है भारत बायोटेक और भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद यानी आईसीएमआर के द्वारा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कोविशील्ड जो कि एक वैक्सीन है इसका निर्माण किसने किया है? तो इसका निर्माण किया है दोस्तों ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका ने, लेकिन भारत में इसका निर्माण किसने किया है? सीरम इंस्टीट्यूट पुणे ने, यानी सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो है उसके द्वारा किया गया है भारत में इसका निर्माण। देखिए दोस्तों, खोज ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका के द्वारा की गई है, लेकिन भारत में ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका के द्वारा कौन निर्माण कर रहा है? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो कि पुणे में है। इसके सीईओ का नाम आप जरूर याद रखिएगा। इनके सी यानी जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है इसके सीईओ का नाम है आदार पूनावाला। अगला क्वेश्चन है, भारत में कोविड नाइन्टीन कोविड टीकाकरण अभियान की शुरुआत कब से हुई थी? तो यह हुई थी 16 जनवरी 2021 से। ये क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि भारत में कोविड टीकाकरण अभियान की शुरुआत कब से हुई थी? तो ये शुरुआत हुई थी 16 जनवरी 2021 से। अगला क्वेश्चन है, टीका उत्सव कब से कब तक मनाया गया था? तो दोस्तों टीका उत्सव 11 से 14 अप्रैल 2021 के बीच मनाया गया था। चलिए फ्रेंड्स कुछ और पॉइंट डिस्कस करते हैं, यानी कुछ और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। टीकाकरण से पहले रजिस्ट्रेशन के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्म क्या बनाया गया था? तो दोस्तों उसका नाम है कोविन, यानी टीकाकरण से पहले रजिस्ट्रेशन के लिए एक प्लेटफॉर्म बनाया गया था, उस प्लेटफॉर्म का नाम था कोविन। इसरो के द्वारा बनाए गए वेंटिलेटर का नाम क्या है? तो दोस्तों इसरो के द्वारा तीन प्रकार के वेंटिलेटर बनाए गए हैं, उनके नाम है स्वस्थ, प्राण और वायु। अगला क्वेश्चन है, जीवन वायु उपकरण को किसने डेवलप किया है? तो दोस्तों इसको डेवलप किया है आईआईटी रोपड़ ने। अगला क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन से मुक्त होने वाला पहला यूरोपीय देश कौन बना है? तो कोविड नाइन्टीन से मुक्त होने वाला पहला यूरोपीय देश बना है स्लोवेनिया। कौन सा दोस्तों? स्लोवेनिया।
अब हम COVID-19 के समय चलाए गए कुछ इंपॉर्टेंट ऑपरेशन या मिशन डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों ऑपरेशन समुद्र सेतु। तो दोस्तों ऑपरेशन समुद्र सेतु COVID-19 के शुरुआती दिनों में मालदीव में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए भारतीय नौसेना के द्वारा चलाया गया था। ठीक है दोस्तों, याद रखना है ऑपरेशन समुद्र सेतु इंडियन नेवी के द्वारा चलाया गया था और इंडियन नेवी के द्वारा मालदीव में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए चलाया गया था। अगला ऑपरेशन है दोस्तों ऑपरेशन संजीवनी। तो COVID-19 से निपटने के लिए भारत ने इस ऑपरेशन के तहत मालदीव को बासठ टन आवश्यक दवाएं उपलब्ध कराई थी। तो याद रखिएगा जो ऑपरेशन संजीवनी है ये भी मालदीव से रिलेटेड है और इस ऑपरेशन के तहत भारत ने मालदीव को बासठ टन आवश्यक दवाएं उपलब्ध कराई थी। अगला ऑपरेशन है दोस्तों ऑपरेशन नमस्ते। तो ये भारतीय सेना के द्वारा खुद को कोरोना वायरस के संक्रमण से मुक्त रखने के लिए चलाया गया था। तो याद रखना है ऑपरेशन नमस्ते भारतीय सेना से रिलेटेड है। वंदे भारत मिशन। तो दोस्तों वंदे भारत मिशन क्या था? विदेशों में फंसे 14,800 भारतीय नागरिकों को घर लाने के लिए चलाया गया अभियान है। यानी वंदे भारत मिशन में क्या काम किया गया था कि जो विदेशों में भारतीय नागरिक फंसे हैं उनको लाया गया था भारत में। चलिए फ्रेंड्स अगला मिशन डिस्कस करते हैं, मिशन सागर। COVID-19 से निपटने के लिए मालदीव, सेशल्स, मेडागास्कर और कोमोरोस को आवश्यक खाद्य सामग्री और आयुर्वेदिक दवाओं की पूर्ति के लिए मिशन सागर चलाया गया था। चलिए फ्रेंड्स अब हम COVID-19 के दौरान जारी किए गए कुछ ऐप भी डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला ऐप है कोरोना कवच ऐप, जो कि भारत सरकार के द्वारा डेवलप किया गया था। दूसरा ऐप है नाड़ी ऐप, जो कि पुदुचेरी सरकार के द्वारा डेवलप किया गया था। अगला ऐप है दोस्तों प्रज्ञाम ऐप, जो कि झारखंड सरकार के द्वारा डेवलप किया गया है। फिर है दोस्तों कोविड केयर ऐप, ये अरुणाचल प्रदेश सरकार के द्वारा डेवलप किया गया है। अगला ऐप है आरोग्य सेतु ऐप, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो आरोग्य सेतु ऐप को भारत सरकार के द्वारा डेवलप किया गया है, जिसमें कोरोना वायरस को ट्रैक किया जाता था। अगला जो ऐप है वो है संजीवनी ऐप, जो कि बिहार सरकार के द्वारा डेवलप किया गया है। दोस्तों अगला ऐप है कोविड फर्मा ऐप। कौन सा ऐप दोस्तों? कोविड फर्मा ऐप। तो ये आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा डेवलप किया गया था। अगला ऐप है समाधान ऐप, तो ये भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा डेवलप किया गया था। चलिए फ्रेंड्स, हमने इस प्रकार से कोविड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो लाइक जरूर करिएगा। इसके अलावा आप राजा गुप्ता को अनअकैडमी पर फॉलो कर लीजिएगा, वहां पर आपको उनकी स्पेशल क्लासेस, लाइव क्लासेस मिल जाएंगी। और अगर आप राजा गुप्ता के माध्यम से कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं अनअकैडमी का और उसमें छूट पाना चाहते हैं तो आप एक रेफरल कोड यूज करिएगा, राजा नंबर वन। चलिए फ्रेंड्स, आप हमें खबरी पर भी फॉलो कर सकते हैं। खबरी पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का ऑडियो कोर्स मिल जाएगा बहुत ही कम कीमत पर। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा, सभी प्लेटफॉर्म पर आपको शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।